मॉर्निंग सिक्स्थ क्लास आज सतारह जुलाई के कार्य में हम एक ऐसा पाठ पढ़ेंगे। अरे, पढ़ने से याद आया, किसे पढ़ना है, क्या पढ़ना है? चलो, आपकी परेशानी दूर किए देती हूँ। मेरा पहला प्रश्न था, किसे पढ़ना है? बच्चों, किताब में लिखे को। दूसरा प्रश्न था, क्या पढ़ना है? बच्चों, किताब में लिखे गए अक्षरों को, यानी कि शब्दों को। तो हमारा आज का अध्याय है हमारे जीवन में अक्षरों का महत्व। कैसे बने, कब बने, कहाँ से बने, किसने बनाए, क्या फ़ायदा है इन अक्षरों का। चलो अपनी पुस्तक खोलो और पाठ पाँच निकाल कर पढ़े। बच्चों, हम जो पुस्तक में अक्षर पढ़ते हैं, जो पुस्तकें छपी होती हैं, वे सारे अक्षरों से बनी होती हैं और हर तरह तरह की पुस्तक में तरह तरह के अक्षर होते हैं। हजारों पुस्तकें रोज़ छपती हैं, हजारों की तादाद में रोज़ समाचार पत्र छपते हैं। बच्चों, तादाद का अर्थ होता है संख्या। तो कभी आपने कल्पना की थी कि यदि अक्षर ना होते तो आज हम दुनिया का हाल कैसे जान पाते? कोई कहता है कि हम अक्षरों को अनादिकाल से जानते हैं। अनादिकाल का अर्थ होता है बच्चों जो सदा से चला आ रहा हो। तो कोई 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 मानता है कि अक्षरों की खोज ईश्वर ने की। नहीं, अक्षरों की खोज ईश्वर ने नहीं बल्कि स्वयं आदमी ने की है। अक्षरों की खोज आज से लगभग इस धरती पर पाँच अरब साल पुरानी है। कितने? पाँच अरब साल पुरानी। इससे पहले धरती पर किसी भी जीव जंतु का अस्तित्व नहीं था। करोड़ों साल पहले केवल जानवर और वनस्पति ही इस धरती पर राज्य करते थे। आदमी ने जब इस धरती पर कदम रखा, यानी कि पाँच लाख साल पहले, तब धीरे धीरे उसका विकास हुआ और दस हजार साल पहले आदमी ने गांवों को बसाना शुरू किया। यानी कि धरती पर जब आदमी का जन्म हुआ दस हजार साल पहले, तब उसने गांव को बसाना शुरू किया। फिर वह खेती करने लगा, पत्थरों से औजारों का इस्तेमाल करने लगा, तांबे और कांसे के औजार बनाने लगा। प्रागैतिहासिक मानव, बच्चों प्रागैतिहासिक का अर्थ होता है इतिहास में वर्णित काल से पूर्व का मानव, यानी कि पहले का मानव। अपने भावों को व्यक्त करने के लिए पशुओं, पक्षियों और आदमी आदियों के चित्रों का इस्तेमाल करता था। वह एक वृत्त, वृत्त क्या होता है बच्चों? एक गोला, ठीक है, उसके तरफ किरणों की द्योतक रेखाएं, द्योतक का अर्थ होता है बेटे सूचक, यानी कि एक गोला बनाकर हम उसके चारों ओर छोटी छोटी लाइनें खींच देते हैं, रेखाएं खींच देती हैं, तो इससे क्या बन जाता है? एक सूर्य का चित्र, जो यह ताप और धूप का द्योतक बन गया। इस प्रकार मानव ने अक्षरों की खोज की। अक्षरों की खोज का सिलसिला छः हजार साल पुराना माना जाता है। कितना? छः हजार साल पुराना।
तो अक्षरों की खोज के साथ ही बच्चों नए युग की शुरुआत हुई। मनुष्य अपने विचारों को का हिसाब किताब लिख कर रखने लगा, यानी कि बच्चों मानव को अक्षर समझ में आने लगे और उसने अपने एक नए इतिहास की शुरुआत की और उसने अपने हिसाब किताब को लिख कर रखना शुरू किया। तब से मानव क्या कहलाने लगा? सभ्य। सभ्य का अर्थ होता है बच्चों पढ़ा लिखा, कि जब इंसान ने अक्षरों को पढ़ना लिखना सीख लिया तब वह पढ़ा लिखा कहलाने लगा, सभ्य कहलाने लगा। फिर आदमी ने इतिहास लिखना शुरू किया। बच्चों किसी भी कौम और देश का इतिहास तभी से शुरू होता है, तब से मानव के लिखे हुए लेख मिलने लगे और हमारे इतिहास की शुरुआत भी मुश्किल से छः हज़ार साल पहले ही मानी जाती है। अतः हम देखते हैं कि यदि आदमी अक्षरों की खोज ना करता तो आज हम इतिहास को कैसे जान पाते। ठीक है, तो पहले कुछ हजारों साल पहले आदमी किस प्रकार रहता था, क्या-क्या सोचता था, कौन-कौन राजा हुए, ये कुछ भी हम जान ना पाते। तो अक्षरों की खोज मनुष्य की सबसे बड़ी खोज मानी गई है। अक्षरों की खोज के बाद ही मनुष्य अपने विचारों को लिख कर रखने लगा। पहले कैसे करता था अपने विचारों को? पशु पक्षियों और आदमियों के चित्र बनाकर वे अपने भावों को और विचारों को प्रकट करता था। लेकिन जब अक्षरों के उसको ज्ञान हो गया तब वह उस विचारों को लिख कर रखने लगा। यही विचार एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक जाने लगे। पीढ़ी का अर्थ होता है बच्चों वंश परंपरा, ठीक है, एक वंश से दूसरे वंश। तो अक्षरों की खोज करने के बाद पिछले 6000 सालों से मानव की जाति का तेजी से विकास होने लगा। तो ये सब है हमारे जीवन में अक्षरों का महत्व। तो यह महत्व अक्षरों का और उसकी बनी हुई लिपियों का है बच्चों। अंततः हम अक्षरों की इस कहानी को दोबारा से स्वयं पढ़ेंगे और इसके शब्द अर्थों को, शब्द अर्थ को अपनी फेयर नोटबुक में करेंगे। बच्चों यह पाठ कुछ बच्चों ने पहले से ही किया हुआ है, लेकिन मैं उनसे निवेदन करती हूँ, उन बच्चों से निवेदन करती हूँ कि वे इस पाठ को दोबारा से देखें और अपने अधूरे कार्य को पूरा करें। बच्चों एक बार मैं शब्दार्थ दोहरा देती हूँ। तादाद, संख्या, मूल, प्रमुख, अनादिकाल जो सदा से चला आ रहा हो, स्वयं, अपने आप, इस्तेमाल, प्रयोग या उपयोग, सिलसिला, क्रम, कौम, जातियाँ, अस्तित्व, सत्ता या विद्यमानता, शुरुआत, आरंभ, सभ्य, पढ़ा लिखा, पीढ़ी, वंश परंपरा, द्योतक, सूचक, लिपियाँ, ध्वनि और भाषाओं को लिखने का ढंग, प्रागैतिहासिक इतिहास में वर्णित काल से पूर्व का मानव। बच्चों इस पाठ को दोबारा से पढ़ें और इसके शब्द अर्थ को आप अपनी फेयर नोटबुक में करें। कल इस पाठ के प्रश्न उत्तर आपको मिल जाएंगे। धन्यवाद।